Hello, good morning students, 11th class, good afternoon, good evening, जब कभी भी आप लोग देख रहे हैं। और आप लोगों का स्वागत है केमिस्ट्री क्लास में। और मैं LALIT MISHRA, आपका केमिस्ट्री फैकल्टी, जो आपके लिए मैं वीडियोस बना रहा हूँ और आपके अच्छे मार्क्स आएँ उसकी शुभकामनाएँ। एक बात और, आप लोगों को ज़रूर पेन पेपर लेकर बैठे होंगे, नहीं तो प्लीज़ वीडियो स्टॉप करें और पेन पेपर ले लें। आप केमिस्ट्री करने जा रहे हैं और वैसे कोई भी सब्जेक्ट करने के लिए पेन पेपर लेना अनिवार्य है, कंपलसरी है, तभी आप उसको सीख पाएंगे। नहीं तो हम कितनी भी मेहनत करें किसी काम का नहीं। आपकी मेहनत भी, हमारी मेहनत भी सब बेकार चली जाएगी। तो अच्छी बात है कि आप लोग पेन पेपर ले रहे हैं, फिर बैठें और मैं जो जो समझाता हूँ उसको अच्छी तरह से समझते जाएं। इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों में, जिससे आपके दोस्त के भी अच्छे मार्क्स आएँ। और जो कोई भी मुझे फेसबुक पर देख रहे हैं, मेरे पेज पर देख रहे हैं, फेसबुक वीडियोज़ आपके पास गई है तो प्लीज़ ऊपर वाले लिंक में देखिए, यहाँ पर कंप्लीट वीडियो नहीं है। और कंप्लीट वीडियो जब आपको फ्री में मिल रहा है तो ऊपर वाले लिंक में क्लिक करके उसको सब्सक्राइब करिए और फिर देखिए मैं आप लोगों के लिए क्या मेहनत कर रहा हूँ, क्या चीज़ें आपको दे रहा हूँ। बहुत रिक्वायर्ड है। यदि आप सीखना चाहते हैं अच्छी तरह केमिस्ट्री तो मेरे साथ बनिए और देखिए। तो आज जो हम लोग टॉपिक करने जा रहे हैं, पिछले वीडियो में मैंने reactions of alkenes को कवर करना था, लेकिन वीडियो लंबी होने की वजह से मैं उसको कवर नहीं कर पाया। तो इस वीडियो में मैं Alkenes के रिएक्शंस को लेकर चल रहा हूँ, उसके साथ ही Alkynes का इंट्रोडक्शन एंड स्ट्रक्चर उसका डिस्कस करेंगे, एंड then discuss करेंगे प्रिपरेशन ऑफ Alkynes कैसे होगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं Alkenes के रिएक्शंस के बारे में। तो हम लोग करने जा रहे हैं reactions of alkenes. और Alkenes में जैसा हमने इसके पिछले वीडियो में डिस्कस किया हुआ था, यहाँ पर आपका डबल बॉन्डेड कार्बन है प्रेजेंट, और डबल बॉन्डेड कार्बन के साइड पर आपका ये ट्राइगोनल प्लेनर ज्योमेट्री बन रही है, जिसमें इधर या तो कार्बन चेन हो सकता है या ओनली हाइड्रोजन एटम हो सकता है। सिमिलर बात इधर चलेगी। और हम जानते हैं Alkenes में जो हमारे पास पाई बॉन्ड है, वो पाई बॉन्ड आपका डीलोकलाइज होता रहता है, और तब तो और ज़्यादा बेटर आपका डीलोकलाइज होगा जब इस पर इसके लोकलाइजेशन के लिए क्या करना होगा, इस पर किसी न किसी इलेक्ट्रोफाइल को अटैक करना होगा और इलेक्ट्रोफाइल इसके साथ यदि बॉन्ड बनाएगा तो ये पॉन पाई बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन एक तरफ डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन आपका एक तरफ, अ, लोकलाइज हो जाएगा और उसके साथ इस एटम का सिंगल बॉन्ड बनेगा यानी सिग्मा बॉन्ड बनेगा। एच एटम का उस कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड यानी सिग्मा बॉन्ड बनेगा। तो यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल जो है वो इनिशिएट कर रहा है एडिशन को, तो इसलिए Alkenes में एक जो रिएक्शन है बेटा वो हो सकता है इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। यदि अनसेचुरेशन है तो एडिशन तो होगा ही होगा, लेकिन इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन यहाँ पर होगा। तब जरा इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन को समझने के लिए यहाँ पर ध्यान रखिए कि यदि only carbon carbon multiple bond है, जहाँ कहीं भी डबल या ट्रिपल बॉन्ड हो, वहाँ पर इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन ही होता है। इस बात को ध्यान में रखना है, ये हमारा ट्रिक है एक। सेकेंड, एडिशन के साथ साथ और भी यहाँ पर बहुत सारे रिएक्शंस हो सकते हैं। हम देखेंगे आपका ऑक्सीडेशन हो सकता है और एल्कीन एल्कीन यदि आपस में ऐड होते चले जाएं, एडिशन करते चले जाएं, तो इस ऐसे करके बहुत सारे मॉलिक्यूल ऐड हो सकते हैं जिसको हम पॉलीमराइजेशन कह सकते हैं। तो इस तरह से ये थ्री टाइप के जो रिएक्शंस हैं वो बहुत ही ज़्यादा कॉमन है। बाकी और, और कोई भी रिएक्शन होगा तो उसको हम वहाँ पर कंडीशनली देखेंगे। तो हम यहाँ पर सबसे पहले करने जा रहे हैं, अ, एडिशन रिएक्शन, एक सिंपल एडिशन, हाइड्रोजन का एडिशन पहले, उसके बाद इसको हम स्टार्ट करेंगे। तो एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हो सकता है फर्स्ट रिएक्शन में। हम लोग preparationofalkanes में कर चुके हैं कि एडिशन यदि हाइड्रोजन गैस का हो जाए और वो भी हमें पीडी, पीटी या एनआई के प्रेजेंस में करवाना है तो उससे एल्केन बनता है। बिल्कुल वही बात हम यहाँ पर याद रखेंगे। Alkenes में जब हम एडिशन करते हैं एच टू का पीडी, पीटी या एनआई के प्रेजेंस में, तो आपका यहाँ पर करस्पॉन्डिंग एल्केन बन जाता है। एल्केन आपका करस्पॉन्डिंग होना चाहिए, ये बात ध्यान रखना है। सेम कार्बन एटम का होना चाहिए। यदि आपने कार्बन एटम वगैरह गलत कर दिया है, कम कर दिया या ज़्यादा कर दिया तो वो गलत होगा। जैसे मैं एग्जांपल के लिए यदि हम यहाँ पर प्रोपीन ले लेते हैं और इसमें हम एच टू का एडिशन करते हैं तो क्लियरली एक मोल हाइड्रोजन गैस की रिक्वायरमेंट होगी, क्योंकि यहाँ पर एक ही डबल बॉन्ड है। तो यहाँ पर हमारा ये प्रोपेन दे देगा हमें।
उसी तरह से यदि हम साइक्लोपेंटीन में यदि हम एच टू का एडिशन करते हैं, तो यहाँ भी एक ही डबल बॉन्ड है एक ही जगह पर, क्लियरली ये करस्पॉन्डिंग साइक्लोपेंटेन बनेगा। इस बात को ध्यान में रखना है। यदि कहीं भी दो जगह पर डबल बॉन्ड आ गया, जैसे साइक्लोब्यूटाडाइन ले लेते हैं, तो इसमें हमें टू एच टू और पी डी करना पड़ेगा, जिससे आपका साइक्लोब्यूटेन बन जाएगा। ये हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि जितने मोल ऑफ डबल बॉन्ड हैं उतने ही मोल ऑफ हाइड्रोजन गैस होना चाहिए, तभी आपका एडिशन रिएक्शन हो पाएगा। तो हम लोग इसमें सेकेंड एडिशन करने जा रहे हैं, एडिशन ऑफ हेलोजन। हेलोजन यहाँ मॉलिक्यूल के फॉर्म में होगा, मैं यहाँ मॉलिक्यूल्स लिख रहा हूँ। यदि हम एडिशन ऑफ हेलोजन करने जा रहे हैं, जैसे आपका इथीन है, हेलोजन का एडिशन करें, जनरली सी सी एल फोर लिया जाता है, तो सी सी एल फोर में यदि हम एडिशन करवाएंगे हेलोजन का, तो ये हमें इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन देता है और इसका हमें मैकेनिज्म नहीं करना है, इसलिए हम मैकेनिज्म पर ध्यान नहीं दे रहे। तो इससे हमें विसिनल डाइहेलाइड ऑब्टेन होगा। यहाँ पर विसिनल डाइहेलाइड ऑब्टेन होता है, इस बात को ध्यान में रखेंगे। इसमें यदि हम एग्जाम्पल लें, तो एग्जाम्पल हमारे पास यदि मान लीजिए हमने प्रोपीन लिया हुआ है और यहाँ पर हेलोजन हमने बी आर टू ले लिया और सी सी एल फोर में हम इसको एडिशन करवा रहे हैं, तो क्लियरली यहाँ पर हम देखेंगे वन टू डाइब्रोमोप्रोपेन बनेगा। और मैंने यहाँ पर बताया कि इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन है, ये इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन है यानी इसमें हेलोजन मॉलिक्यूल जो है उसमें से एक हेलोजन एटम डिसोसिएट होता है और X प्लस यानी हेलोजन पॉजिटिव आयन में यानी हेलोनियम आयन में कन्वर्ट होता है। अब ये जो रिएक्शन, रेट ऑफ रिएक्शन है वो डिपेंड करेगा हेलोनियम आयन के स्टेबिलिटी पर। तो हम जानते हैं कि down the group F C L B R I में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज हो रही है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज हो रही है, ये हमारा ऑर्डर ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है बच्चों। तो ऑर्डर ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है हमारा, तो क्लियरली इसका जो आयन होगा इस पर प्लस चार्ज, ये सबसे कम स्टेबल होगा, सी एल प्लस उससे ज़्यादा स्टेबल होगा, बी आर प्लस उससे भी ज़्यादा स्टेबल हो सकता है, एंड I plus बल्कि ज़्यादा स्टेबल हो सकता है यहाँ पर, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज होने की वजह से पॉजिटिव चार्ज बियर करने की कैपेसिटी बढ़ती जाएगी, उसकी जो कैपेसिटी है बढ़ रही है, इसलिए F प्लस आपका बहुत ईजिली रिएक्शन करेगा, काफ़ी ज़्यादा रिएक्शन करेगा और इसका रिएक्शन काफ़ी रैपिड होता है और इससे हमारा कार्बन कार्बन बॉन्ड भी कई बार ब्रेक डाउन हो जाता है। इसलिए हम फ्लोरीन का एडिशन जनरली इसमें कंसिडर नहीं करते हैं। क्लोरीन और ब्रोमीन का एडिशन ठीक ठाक पाथवे से होता है, ठीक ठाक स्पीड में होता है और इससे हमारा मेजर प्रोडक्ट आ जाता है। और आई टू का जो एडिशन है वो एक बार लगता है हो तो जाता है, लेकिन आई प्लस एक्चुअली इतने बड़े साइज का है कि हमेशा ये आई टू में कन्वर्ट होने की टेंडेंसी रखता है। और यदि सी आई बॉन्ड बन भी जाता है तो ये इतना ज़्यादा वीक है कि ये ब्रेक डाउन होकर आई टू अलग से बन जाता है। यानी ये इसका जो आई टू का एडिशन है वो काफ़ी ज़्यादा रिवर्सिबल है, तो इसमें हमारा मेजर प्रोडक्ट नहीं आ पाता है। इसलिए रिएक्टिविटी ऑफ हैलोजन, तो reactivity order of halogen molecule हमें ध्यान रखना है, सबसे ज़्यादा एफ टू का होगा, फिर सी एल टू का, फिर बी आर टू का, फिर आई टू का। लेकिन मैंने डिस्कस किया था प्रैक्टिकली हम एफ टू को लेते नहीं हैं क्योंकि इसका एडिशन काफ़ी रैपिड होता है और डेंजरस कंडीशन में हाईली एक्सोथर्मिक है तो पहुंच सकता है, क्योंकि हाइड्रोजन गैस भी रिलीज हो सकता है इस केस में। तो ये हमारा हो गया एडिशन का। और इसमें क्लियर है कि यदि इसमें कोई स्टेरिक हिंड्रेंस रहेगा एल्कीन के अंदर, यानी एल्कीन हमारा ज़्यादा ब्रांच्ड है तो उसमें एडिशन थोड़ा स्लो हो जाएगी, यानी जितनी कम ब्रांचिंग उतनी ही ज़्यादा, उतनी ही कम रिएक्टिविटी, इस बात को ध्यान में रखना है। लेकिन ये आपके सिलेबस में इसका पूरा गिवन नहीं है तो मैं यहाँ पर इसको कवर नहीं कर रहा हूँ। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट एडिशन देखेंगे हम, addition of H X, hydrogen halide का एडिशन। और यहाँ पर भी हम एक्स की जगह पर C L, B R and I तीनों ही ले सकते हैं। एफ को हम यहाँ पर नहीं ले पाएंगे क्योंकि H F bond easily break down नहीं होता है। अब ये भी हमें इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन देगा, तो क्लियरली एडिशन जो स्टार्ट करेगा वो एच प्लस करेगा, क्योंकि इसमें से इलेक्ट्रोफाइल ही एडिशन को स्टार्ट करेगा। कार्बन कार्बन हम डबल बॉन्ड की बात कर रहे हैं तो उसी ने स्टार्ट करना है, क्योंकि हमने पढ़ा हुआ है कार्बन कार्बन डबल या ट्रिपल बॉन्ड में इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन होता है, मैंने पीछे बताया हुआ है। अब ये यदि सिमेट्रिकल हमारा है कोई एल्कीन, इसमें इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन में सबसे पहले ये pi bonded electron H plus accept करता है और किसी एक कार्बन के साथ यहाँ पर एच प्लस बॉन्ड बना सकता है। मान लेते हैं इसके साथ बॉन्ड बना लेते हैं और ये दूसरा जो हमारा है ये पॉजिटिव रहता है तो इस पर एक्स अटैच हो जाएगा। इस तरह से हमें सिमेट्रिकल एल्कीन में एडिशन कोई ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ये ईजिली समझ आ जाता है। हम एक कार्बन में एच को ऐड करेंगे, दूसरे कार्बन में एक्स को ऐड करेंगे। लेकिन जब एसिमेट्रिकल एल्कीन की बात करते हैं, अब सिमेट्रिकल और एसिमेट्रिकल एल्कीन क्या चीज़ है, तो हम देखेंगे दोनों डबल बॉन्डेड कार्बन में कार्बन एटम का नंबर या हाइड्रोजन का नंबर सेम होना चाहिए। यदि वो सेम है तब तो सिमेट्रिकल है, यदि वो डिफरेंट है तो एसिमेट्रिकल है। तो यदि हम इसमें हाइड्रोजन का एडिशन करते हैं तो ये सिमेट्रिकल है, क्योंकि दोनों डबल बॉन्डेड कार्बन में यदि देखा जाए एक में एच वन है ओनली, दूसरे में एच टू है, दोनों में एच का नंबर डिफरेंट है। तो इसके लिए मार्कोनिकॉव ने डिफरेंट एडिशन के, सॉरी, डिफरेंट मैकेनिज्म के प्रोसेस से, डिफरेंट आपका एक्सपेरिमेंट के प्रोसेस से उन्होंने एक रूल दिया है। यहाँ पर उनको यहाँ पर मैकेनिज्म मालूम नहीं था, सिर्फ उन्होंने रूल दिया एक्सपेरिमेंटल बेस्ड। उन्होंने क्या रूल दिया, जिसमें हाइड्रोजन ज़्यादा है उसमें हमारा प्लस वाला पार्ट ऐड होगा, यानी एच प्लस ऐड हो जाएगा, और जिसमें हाइड्रोजन कम है उसमें नेगेटिव वाला पार्ट ऐड होगा। क्लियरली हाइड्रोजन सी एच टू में ज़्यादा है तो इसमें एच लग जाएगा, सी एच थ्री बन जाएगा, और जिसमें एच कम है यानी एक ही एच है उसमें एक्स लग जाएगा। यानी हमारा प्रोडक्ट यहाँ पर आएगा C H three C H X C H three. लेकिन अब हम लोगों को इसका मैकेनिज्म भी मालूम है और रीज़न भी मालूम है ऐसा क्यों होता है, तो उसको हम आगे डिस्कस करने जा रहे हैं मैकेनिज्म को। तो हम लोग यहाँ पर मैकेनिज्म देखने जा रहे हैं, और मैकेनिज्म के लिए हम कोई भी एच एक्स ले सकते हैं। हम एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर एच बी आर ले लेते हैं। पहले इसका हम प्रोडक्ट लिख देते हैं क्या बनने वाला है। ये बनने वाला है हमारा C S three C H B R C S three as per Markovnikov addition. H two में एच का नंबर ज़्यादा है, दो एच है, और सी एच में एक ही एच है, तो यहाँ पर बी आर का एडिशन और यहाँ पर एच का एडिशन हुआ। अब इसका मैकेनिज्म क्या है, मार्कोनिकॉव तो एक्सपेरिमेंटल बेसिस पर दिया था ये सब एडिशन का रूल, लेकिन अब इसमें जो, अ, मैकेनिज्म है वो क्या हमें सजेस्ट कर रहा है, तो ज़रा उसको देखें। तो ये हमारा मैकेनिज्म है इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन का। तो यहाँ पर हम सबसे पहले इनिशिएट जो करेगा एडिशन वो एच करेगा। एच पर प्लस चार्ज है, बी आर पर नेगेटिव चार्ज है। ये पाई बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज होगा एच प्लस को एक्सेप्ट करने के लिए, तो एच प्लस को अब एक्सेप्ट करेगा ये, और यहाँ पर दो सिचुएशन जनरेट होगा। अब ये जो पाई बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन है वो इस सी से भी रिलेटेड है और इस सी से भी रिलेटेड है। हम मान लेते हैं कि फर्स्ट कंडीशन में एच इसमें ऐड हुआ, H यदि इसमें ऐड होगा तो ये बन जाएगा सी एच टू और ये पॉजिटिव बन जाएगा, क्योंकि एक्चुअली पाई इलेक्ट्रॉन का यूज करके ही H plus जो है जिसके पास इलेक्ट्रॉन नहीं है वो ऐड कर हो सकता है। तो पहला कंडीशन हम ले लेते हैं सी एच थ्री, ये हमारा सी एच टू बन गया और दूसरा हमारा कार्बोकेटाइन बन जाएगा जिसके साथ बी आर माइनस अवेलेबल है। और दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या आएगा, H हो सकता है सी एच टू में ऐड हो क्योंकि बाय पाई बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन इसका भी है, तो दोनों हमारा यहाँ पर बनेगा। अब C H three C H हमारा फिर प्लस हो जाएगा सी एच थ्री, यानी जिस कार्बन में H को हम ऐड करेंगे उसमें एक H increase कर देंगे और दूसरे वाले डबल बॉन्डेड कार्बन जो बचा हुआ था उस पर हम पॉजिटिव चार्ज लगाएंगे और साथ में इसके भी बी आर माइनस होगा। अब यहाँ पर देखेंगे कौन सा हमारा मेजर होगा। एक्चुअली ये मेजर प्रोडक्ट के बेसिस पर डिसाइड किया गया है। तो मेजर कौन सा होगा, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कार्बोकेटाइन बनाए, तो कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी का ऑर्डर हम लोग पढ़ चुके हैं। टू डिग्री कार्बोकेटाइन ज़्यादा स्टेबल होता है वन डिग्री से। यहाँ दो तरह का कार्बोकेटाइन है, ये वन डिग्री है क्योंकि इसके साथ एक ही कार्बन अटैच है पीछे, लेकिन इस कार्बोकेटाइन के साथ दो कार्बन डायरेक्टली अटैच है, तो टू डिग्री हो गया। ये हमारा टू डिग्री कार्बोकेटाइन है और ये हमारा वन डिग्री कार्बोकेटाइन है। वन डिग्री कार्बोकेटाइन आपका क्या होता है, लेस स्टेबल होता है, और जो लेस स्टेबल होता है वो माइनर होगा, यानी बहुत कम बनेगा, निग्लिजिबल होगा। और two degree carbocation more stable होता है। अब ये हमारा मेजर अमाउंट में, लार्ज अमाउंट में बनेगा, तो क्लियरली इसका जो रिएक्शन है हम यहाँ पर शो करेंगे। C H three C H plus C H three, इस पर बी आर माइनस अपना इलेक्ट्रॉन पेयर इस सी को दे के बॉन्ड बनाएगा और प्रोडक्ट हमारा बन जाएगा C H three C H B R C H three, और ये हमारा मार्कोनिकोव एडिशन वाला प्रोडक्ट आ जाता है। यानी मार्कोनिकोव एडिशन प्रोडक्ट हमारा डिपेंड करता है कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी पर, इसलिए भी इसको इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन कहा गया है। तो ये हमारा मेजर हो गया और यहाँ जो हमारा प्रोडक्ट बनेगा वो बहुत कम अमाउंट में बनने वाला है, निग्लिजिबल अमाउंट में बनने वाला है, क्योंकि हमने ऊपर देखा है वन डिग्री कार्बोकेटाइन बहुत कम स्टेबल है, ये इस पर अटैक करेगा और प्रोडक्ट हमारा हो जाएगा वन ब्रोमो प्रोपेन। यानी एक्सपेरिमेंटली हमारा टू ब्रोमो प्रोपेन जो है वो मेजर हो जाता है और उसको हम मार्कोनिकोव एडिशन का प्रोडक्ट मानते हैं, और वही मार्कोनिकोव ने भी बताया था। तो मार्कोनिकोव से हमें मेजर प्रोडक्ट कौन सा आएगा ये पता चल जाएगा।
अब यहाँ पर हम कंडीशन लेते हैं, क्या हमेशा ऐसे ही एडिशन होने वाला है या कुछ अलग कंडीशंस भी होगा। तो यदि हमने यहाँ पर ऑक्सीजन से स्टार्ट किया रिएक्शन, या यूवी लाइट के प्रेजेंस में स्टार्ट किया रिएक्शन, या हमने यहाँ पर पेरोक्साइड के प्रेजेंस में रिएक्शन स्टार्ट करवाया, तो ऐसा एडिशन पॉसिबल नहीं है। तो हमारा मार्कोनिकॉफ्स रूल फॉलो नहीं होगा। यानी मार्कोनिकॉफ्स रूल हमारा ये सीधे सीधे एक तरह से एसिड का एडिशन है, तो डायरेक्ट एडिशन होना चाहिए। ऑक्सीजन, पेरोक्साइड, लाइट, इन सब के प्रेजेंस में एडिशन नहीं होना चाहिए, तो नहीं तो मार्कोनिकॉफ्स रूल फॉलो नहीं होगा। तो डबल बॉन्डेड पोजीशन क्योंकि पेरोक्साइड वगैरह के प्रेजेंस में रिएक्शन नहीं कर पाता है। तो अब केस लेते हैं, यदि हमने पेरोक्साइड यहाँ पर ले लिया है तो पेरोक्साइड का के प्रेजेंस में रिएक्शन एम एस खराश ने करवाया था, इसको हम खराश इफेक्ट भी कहते हैं। और ये एप्लीकेबल ओनली एच बी आर के साथ था, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। इन्होंने पेरोक्साइड के प्रेजेंस में रिएक्शन करवाया और क्या देखा, इसमें एंटी मार्कोनिकॉफ टाइप से एडिशन हो रहा है, यानी एच इसमें ऐड हो रहा है, बी आर यहाँ आ रहा है। हम आगे डिस्कस करेंगे ये एच बी आर के साथ ही क्यों होता है ओनली। तो पहले यहाँ पर देख लें किसका इफेक्ट है। इसको हम कह सकते हैं पेरोक्साइड इफेक्ट, दूसरा कह सकते हैं खराश इफेक्ट क्योंकि एम एस खराश का दिया हुआ है, एंड तीसरा इसका नाम कह सकते हैं यहाँ जो एडिशन हुआ है मार्कोनिकॉफ के उल्टा हुआ है, एंटी मार्कोनिकॉफ्स एडिशन भी कहा जा सकता है। और इसमें जो हमारा मैकेनिज्म है वो फ्री रेडिकल मैकेनिज्म है। ये हमारा फ्री रेडिकल मैकेनिज्म को फॉलो करता है। तो ये हमारा फ्री रेडिकल मैकेनिज्म को फॉलो करता है। किस तरह से इसको हम देखने जा रहे हैं, तो हमने देखा कि पेरोक्साइड के प्रेजेंस में एंटी मार्कोनिकॉफ्स रूल को फॉलो किया जाता है एडिशन के लिए एच बी आर का ओनली। अब एच बी आर के साथ ओनली क्यों होता है इसको तो बाद में डिस्कस करेंगे इसके बाद, लेकिन पहले हम डिस्कस करते हैं इसका मैकेनिज्म क्या है और पेरोक्साइड में ऐसी कौन सी खास बात है और कौन कौन से पेरोक्साइड का यूज़ करेंगे हम। तो हमें यहाँ पर ऑर्गेनिक पेरोक्साइड का ही यूज़ करना है, inorganic peroxide like hydrogen peroxide वगैरह सब यूज़ नहीं करेंगे, उसमें हमारा मेजर अमाउंट में प्रोडक्ट नहीं आ पाएगा। तो ऑर्गेनिक पेरोक्साइड को हम यहाँ पर शो कर सकते हैं आर टू ओ टू से। ये हमारा एक ऑर्गेनिक पेरोक्साइड का जनरल फॉर्मूला है।
वैसे एक्चुअल फॉर्मूला हम ले सकते हैं R C O twice O two. Actually ये कार्बोक्सिलिक एसिड के डेरिवेटिव की तरह काम करता है, उसका ये पेरोक्साइड है, है ना, एल्केनॉइल पेरोक्साइड कहा जाता है। जैसे हम यहाँ पर बेंजीन रिंग ले लें, उसी को जनरली यूज़ किया जाता है, जो मैं यहाँ पर ले रहा हूँ, ये हमारा बेंजोइल पेरोक्साइड है। इसकी स्ट्रक्चर कैसी है तो उसको ज़रा हम देख लेते हैं। पेरोक्साइड हमारा ओ ओ बनाएगा, ओ ओ यहाँ पेरोक्साइड बॉन्ड बना रहा है, इसके दोनों तरफ हमारा बेंजोइल ग्रुप है। ओ ओ सिंगल बॉन्ड को पेरोक्साइड बॉन्ड कहा जाता है। क्लियरली हमारा ये जो है ये हमारा पेरोक्साइड बॉन्ड है, जैसा कि हम हाइड्रोजन पेरोक्साइड में जानते हैं हम लोग। ओ ओ वहाँ पर सिंगल बॉन्ड होता है हाइड्रोजन पेरोक्साइड में भी, ये भी हमारा पेरोक्साइड बॉन्ड है। तब ये पेरोक्साइड में क्या खास बात है, हम अपने मैकेनिज्म को ज़्यादा बड़े स्ट्रक्चर में कन्वर्ट ना करें, इसके लिए हम आर टू ओ टू इसी का फॉर्मूला हम वही यूज़ करेंगे, क्योंकि यहाँ पर वैसे कोई भी पेरोक्साइड लिया जा सकता है। जनरल जो यूज है इंडस्ट्रियली वो ऑर्गेनिक पेरोक्साइड में बेंजोइल पेरोक्साइड को लिया जाता है। इसका नेम है बेंजोइल पेरोक्साइड, एल्केनॉइल पेरोक्साइड करके नेम किया जाता है। इस बात को ध्यान में रखेंगे। अब ये इसका मैकेनिज्म किस तरह से होता है, तो मैंने डिस्कस किया था कि फ्री रेडिकल मैकेनिज्म है। फ्री रेडिकल कैसे होगा, वो तो तीन स्टेप में होता है, बिल्कुल यहाँ भी तीन स्टेप होगा। फर्स्ट हमारा होगा इनिशिएशन। इनिशिएशन में क्या होने वाला है, हमारा जो ऑर्गेनिक पेरोक्साइड वो हमारा ब्रेक डाउन होगा किसमें, रेडिकल में, क्योंकि O O single bond actually stable नहीं होता है। तो मैं यहाँ पर ज़्यादा अच्छी तरह समझने के लिए R C double bond O भी लगा लेता हूँ, इससे आपको और ज़्यादा क्लैरिटी रहेगी। यहाँ पर बन जाएगा हमारा ये पेरोक्साइड, हमारा रेडिकल हो गया और इसके टू मोल आ गए। अब क्या आर ग्रुप हमारा यहाँ पर, यहाँ पर हम जो देख रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड जैसा स्ट्रक्चर है, उसमें यदि डबल बॉन्ड बन जाए तो पूरा पूरा कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगा, और कार्बन डाइऑक्साइड नॉन पोलर होने की वजह से स्टेबिलिटी भी है। तो अगले स्टेप में यही होने वाला है आपका ये जो आर रेडिकल, यहाँ पर जो रेडिकल है, ये रेडिकल अपना एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आर से लेकर ये कार्बन ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बना लेगा और आर ग्रुप को यहाँ पर रेडिकल के फॉर्म में ब्रेक डाउन कर देगा। क्लियरली हमारे पास टू आर रेडिकल हो जाता है और सी ओ टू आ जाता है। अब ये आर रेडिकल एच बी आर पर अटैक करेगा और वहाँ पर बी आर का रेडिकल फॉर्म कर देगा। सेकंड स्टेप हमारा होता है बी आर का रेडिकल का फॉर्मेशन, जिसको कहते हैं प्रोपेगेशन।
यहाँ से हमारा प्रोपेगेशन स्टार्ट होता है। एच बी आर पर हमारा ये आर रेडिकल जो है वो अटैक करता है और ये बना लेता है H R, sorry R H बना लेता है और बी आर रेडिकल को फ्री कर देता है। अब यहाँ पर बी आर रेडिकल जो है, जो हमारा एल्कीन रिएक्शन कर रहा है उस पर अटैक करेगा। जैसे हमारा यहाँ पर प्रोपीन रिएक्शन कर रहा है, प्रोपीन पर बी आर का रेडिकल अटैक करेगा। अब रेडिकल को एक ही इलेक्ट्रॉन चाहिए, यहाँ से पाई का एक इलेक्ट्रॉन इसके पास आएगा बॉन्डिंग के लिए, और यहाँ पर भी दो सिचुएशन क्रिएट होगा। अब पाई इलेक्ट्रॉन फिर दोनों कार्बन का है, तो दोनों कार्बन में से एक एक बार ये ऐड होगा, तो क्या हो जाएगा, सी एच थ्री मान लेते हैं इस कार्बन में ऐड हो रहा है, इस कार्बन में यदि ऐड हुआ तो बी आर लग गया यहाँ पे, और ये हमारा सी एच टू फिर रेडिकल हो जाएगा। दूसरा केस, यदि हमारा इस कार्बन में ऐड हो जाए बी आर, तो हमारा बीच वाला जो कार्बन है ये रेडिकल बन जाएगा और ये C H two B R आ जाएगा। हम यहाँ पर देख रहे हैं हमारा ये वन डिग्री रेडिकल है। रेडिकल भी इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करता है, कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी को फॉलो करता है। क्लियरली हमारा ये मोर स्टेबल हो जाएगा और मोर स्टेबल से ये मेजर होगा, यानी हमारा मेजर अमाउंट में बना, तो इसका जो प्रोडक्ट है वो मेजर अमाउंट में आएगा। ये हमारा अटैक करेगा एच बी आर पर। अब इस एच बी आर को ये रेडिकल अपना एक इलेक्ट्रॉन देगा और एच के साथ बॉन्ड बनाएगा। फिर से हमारा यहाँ पर बी आर रेडिकल जनरेट होगा, ये हमारा मेजर अमाउंट में आ जाएगा और इसका प्रोडक्ट हमारा माइनर आ जाएगा, ये हो जाएगा माइनर। इस तरह से हमारे मैकेनिज्म चलता है। इस मैकेनिज्म को अच्छी तरह सीखना है आप लोगों को। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि B R radical, sorry H B R का ही रिएक्शन इसमें क्यों होता है एंटी मार्कोनिकॉव। तो यदि हम यहाँ पर एच सी एल को लें, एच सी एल में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस इतना ज़्यादा है कि ये बॉन्ड कभी भी सी एल यहाँ पर रेडिकल के फॉर्म में ब्रेकडाउन नहीं होगा। बॉन्ड इंथैल्पी रेडिकल बनने के लिए बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, जिससे उसकी स्टेबिलिटी पर ज़्यादा फर्क ना पड़े, वो बॉन्ड ईजिली ब्रेकडाउन हो जाए। तो यहाँ पर एच सी एल का बॉन्ड हाईली स्ट्रॉन्ग है और इसलिए रेडिकल में ब्रेकडाउन सी एल नहीं हो पाएगा, और यदि होता भी है तो सी एल रेडिकल बहुत कम स्टेबल होगा, तो वो हमारा वहाँ पर ज़्यादा बेटर रिएक्शन नहीं कर पाएगा।
अब यहाँ पर एच बी आर आपका ईजिली रेडिकल हमें दे देगा, क्योंकि बी आर का साइज बड़ा है और यहाँ पर बॉन्ड इंथैल्पी इसलिए बहुत ज़्यादा नहीं है, तो बी आर रेडिकल हमारा बन सकता है। अब यहाँ पर बन तो हमारा एच आई भी सकता है रेडिकल में, लेकिन आई रेडिकल जैसे ही बनता है तो ये आई रेडिकल आई टू में कन्वर्ट हो जाता है। इससे हमारा रिएक्शन जो है काफ़ी स्लो हो जाता है और फिर स्लो वाले रिएक्शन को हम ऑर्गेनिक में कंसीडर नहीं करते हैं। जो बहुत ज़्यादा मुश्किल से हो उसको भी कंसीडर नहीं करते हैं। जो एक्सीडेंटल रिएक्शन हो यानी काफ़ी हाईली एक्सोथर्मिक हो, जो डेंजरस कंडीशन अवेल करवा सकता है उसको भी हम कंसीडर नहीं करते। जो बहुत स्लो हो उसको भी कंसीडर नहीं करते हैं, क्योंकि स्लो वाले में तो मेजर अमाउंट में प्रोडक्ट हमारा प्रिपेयर ही नहीं हो पाएगा, रिएक्शन रिवर्सिबल होता है। इस बात को ध्यान में रखेंगे। इसलिए ओनली हम लेते हैं एच बी आर का एडिशन एंटी मार्कोनिकॉव में। अब हम इसको आगे करेंगे अब रिएक्शंस को। तो हमने अभी देखा था मार्कोनिकॉव्स एडिशन एच एक्स के लिए लग रहा था, H C L, H B R, H I के लिए लग रहा था, और एंटी मार्कोनिकॉव पेरोक्साइड के प्रेजेंस में किसके साथ लग रहा था? पेरोक्साइड के प्रेजेंस में एच बी आर के साथ ओनली लग रहा था। लेकिन यदि पेरोक्साइड नहीं डालेंगे तो एच बी आर भी मार्कोनिकॉव्स के बेसिस पर एडिशन करेगा। तो इसके बाद अब हमारा एडिशन आता है एडिशन ऑफ वाटर। तो हमारा यहाँ पर फोर्थ आ जाता है addition of water, addition of H two O. तो वाटर को यहाँ पर लिखा जा सकता है एच ओ एच के फॉर्म में, एच पर पॉजिटिव चार्ज, ओ एच पर नेगेटिव चार्ज, यानी यहाँ भी एच प्लस प्रेजेंट है, यहाँ भी पॉजिटिव और नेगेटिव एडेंडम प्रेजेंट है। तो क्लियरली हमारा जो एडिशन है ये भी मार्कोनिकॉव एडिशन को ही फॉलो करेगा। यदि हम एच टू ओ का एडिशन करवाते हैं तो ये भी मार्कोनिकॉव एडिशन को फॉलो करेगा। ये पाई बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन में से एक कार्बन जनरली हमारा एच कहाँ पर ऐड होगा, जिसके पास हाइड्रोजन ज़्यादा है, और ओ एच ऐड होगा जिसके पास हाइड्रोजन कम है डबल बॉन्डेड कार्बन में, यानी यहाँ पर प्रोपेन टू ऑल बनेगा। सी एच में ओ एच ऐड हो, ऐड हो जाएगा और सी एच टू हमारा सी एच थ्री बन जाएगा। यदि हम सिमेट्रिकल लेते हैं तो किसी मार्कोनिकॉव एडिशन की रिक्वायरमेंट नहीं है, हम यहाँ डायरेक्ट प्रोडक्ट लिख सकते हैं, किसी एक में एच को ऐड कर देंगे, दूसरे कार्बन में ओ एच को ऐड कर देंगे। इस तरह से हमारा एडिशन ऑफ वाटर हो जाएगा। अब एक एडिशन हमारा आता है addition of H two S O four. H two S O four में एक हमारा एच प्लस आएगा और दूसरा हमारा O S O three H करके लिखा जा सकता है, यानी ये माइनस वाला पार्ट आ रहा है। और बॉन्ड हमारा यहाँ से क्लीव होगा क्योंकि ओ की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सल्फर से ज़्यादा है, तो ओ एच बॉन्ड ज़्यादा पोलराइज है और यहाँ पर ब्रेकडाउन ज़्यादा ईजिली होगा, यानी इसमें भी एक प्लस माइनस बन रहा है हमारा। तो क्लियरली मार्कोनिकॉव एडिशन यहाँ भी फॉलो होगा।
तो यदि हम यहाँ पर एडिशन करने जा रहे हैं C S three C H double bond C H two में, इसमें हम H two S O four का एडिशन करेंगे। मैं इसको एस ओ फोर एच की तरफ, sorry O S O three H के फॉर्म में दिखा रहा हूँ। ये हमारा माइनस और एच हमारा यहाँ पर प्लस है। क्लियरली मार्कोनिकोव एडिशन में क्या हो जाएगा, सी एच टू में एच लग जाएगा, सी एच थ्री बन जाएगा। और सी एच में हमारा ओ के तरफ से हमें बॉन्डिंग शुरू करनी है, क्योंकि बॉन्ड ओ का क्लीव हुआ है, एच का, ओ एच का बॉन्ड क्लीव हुआ है, O S O three H लग जाएगा। इधर हमारा C S three as it is है। इस तरह से हमारा सल्फोनिक एसिड बनेगा यहाँ पर। और सल्फोनिक एसिड हाईली अनस्टेबल होता है, इसमें यदि हम एन ए ओ एच वगैरह डाल दें तो ईजिली हमारा ये अल्कोहल वगैरह में कन्वर्ट हो जाएगा। इस बात को ध्यान में रखेंगे। अब हम यहीं पर एडिशन कर सकते हैं एच ओ सी एल का। Addition of H O C L आपके, अ, सिलेबस में नहीं गिवन है, तो इसको मैं, अ, लीव कर रहा हूँ। आगे हम करने जा रहे हैं अब ओजोनोलिसिस। पहले मैं ओजोनोलिसिस के प्रोडक्ट लिखने का टेक्निक बताऊंगा, ट्रिक, उसके बाद इसका मैकेनिज्म टाइप से करेंगे हम। तो ज़रा देखिए, हमने जैसे ले लिया एक alkene C S three C H double bond C, यहाँ पर सी एच थ्री, यहाँ पर सी एच थ्री, और हम इसका रिएक्शन करवा रहे हैं ओ थ्री के साथ in presence of Z N H two O. तो जेड एन हमारा क्या करता है, ओजोन में से एक ऑक्सीजन को लेकर जेड एन ओ हमारा बाय प्रोडक्ट बनाएगा, ये माइंड में रखना है। बाकी बचे हमारे पास दो ऑक्सीजन, तो उसका एडिशन किस तरह से होना है, तो यहाँ पर से बॉन्ड आपका टूटेगा, ब्रेकडाउन होगा और दोनों कार्बन चेन को एक एक ऑक्सीजन मिलेगा। तो C S three C H है इसके पास, डबल बॉन्ड के साथ ओ लग जाएगा और यहाँ जो हमारा बॉन्ड क्लीव हो रहा है इसमें डबल बॉन्ड के साथ यहाँ भी ओ लगाना है, बाकी carbon chain as it is रहेगा। तो हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं, एक हमारा इथेनल बना जो कि एल्डिहाइड है और एक हमारा प्रोपेन टू ऑन बन गया, जिसको ओनली हम प्रोपेनोन भी लिख सकते हैं। तो इसमें हमारा एल्डिहाइड एंड कीटोन बनता है, या ओनली एल्डिहाइड भी बन सकता है यदि हमने कार्बन चेन ऐसा रखा हुआ है। जैसे हमारे पास एक एग्जांपल है C S three C H double bond C H C H two C H three, इसका हमें ओजोनोलिसिस करना है। हम यहाँ बाय प्रोडक्ट पर ध्यान नहीं देकर मेन प्रोडक्ट पर ध्यान दे रहे हैं। डबल वन पर से दो कार्बन चेन में हमारा ये कार्बन चेन स्प्लिट हो जाएगा और उसमें ऑक्सीजन को हमें लगाना है डबल बॉन्ड पर, C S three C H double bond O, दूसरा product C S three C H two C H C S three C H two C H, इसमें भी डबल बॉन्ड ओ लगाना है। और दोनों हम क्या देख रहे हैं, एल्डिहाइड है। ये हमारा इथेनल और ये हमारा प्रोपेनल है। तो depending upon the structure of alkene हमारा ओनली कीटोन, ओनली एल्डिहाइड या कीटोन एंड एल्डिहाइड दोनों प्रोडक्ट बन सकते हैं ओजोनोलिसिस में। इसके बाद इसका हम देखेंगे मैकेनिज्म किस तरह से होता है। तो हम लोग करने जा रहे हैं ओजोनोलिसिस का मैकेनिज्म किस तरह से होता है। ओजोनोलिसिस हमारा, ओजोनोलिसिस में पहला स्टेप जो होगा, फर्स्ट स्टेप वो होगा ओजोनाइड के फॉर्मेशन का। ओजोनाइड के फॉर्मेशन का फर्स्ट स्टेप होना है, इस बात को ध्यान में रखना है। और उसके बाद फिर उसका यदि हम हाइड्रोलिसिस करेंगे तो वो हमारा करस्पॉन्डिंग एल्डिहाइड या ketone depending upon the structure वो ब्रेक डाउन हो जाएगा। तो देखिए ओजोनाइड कैसे बनेगा। तो जैसे हमारे पास एल्कीन है एक, मान लेते हैं प्रोपीन, हम स्मॉलर एल्कीन से शुरू करते हैं समझाने के लिए आपको। इसका रिएक्शन ओजोन के साथ हो रहा है, ये हमारा ओजोन है। यहाँ पर डबल बॉन्ड जो है आप देख रहे हैं, यहाँ पर एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना है जो कि जनरली स्टेबल नहीं होगा। तो यह ऑक्सीजन चाहेगा कि मैं किसी इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट के साथ एक एक करके सिग्मा बॉन्ड बनाऊं और वो मेरा स्टेबल हो। क्लियरली यहाँ पर ऑक्सीजन का एडिशन हो जाएगा। मान लीजिए इस ऑक्सीजन का एडिशन होने जा रहा है, किसी भी एक को आप एग्जाम्पल में ले सकते हैं। ये ऑक्सीजन यदि ये डबल बॉन्ड यहाँ से हटके सिग्मा बॉन्ड में कन्वर्ट होकर दोनों, क्योंकि दोनों के पास मान लेते हैं हमारा रेडिकल बन जाता है, दोनों का एक एक इलेक्ट्रॉन जो है इस ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बना रहा है एडिशन का, तो क्या बनेगा हमारा C S three C H, दोनों के ये जो बॉन्ड है अपना इलेक्ट्रॉन वापस लेकर ऑक्सीजन के साथ बना लिया। अब ऑक्सीजन का इसके साथ जो डबल बॉन्ड था वो ब्रेक डाउन हो जाएगा, एक ही बॉन्ड बचेगा। यहाँ पर एक ऑक्सीजन का बॉन्ड बच गया, दूसरा ऑक्सीजन भी अपनी स्टेबिलिटी के लिए यहाँ पर ऐड हो गया और इस तरह से हमारा एडिशन हो रहा है। इसको कहते हैं हम ओजोनाइट। तो ये हमारा ओजोनाइट ज्योमेट्री बना, इसका ओजोनाइट बन गया यहाँ पर एडिशन हो गए। अब इसमें यदि हम एच टू ओ डालते हैं जेड एन के साथ, तो जेड एन क्या करता है, एक ऑक्सीजन को ड्रॉ कर लेगा और हम मान लेते हैं कि यहाँ पर ये बॉन्ड जो है इसके साथ फ्लिप कर जाता है, ये भी बॉन्ड यहाँ फ्लिप कर गया, जिससे हमें प्रोडक्ट समझ आएगा। यहाँ पर बन जाएगा C S three C H O के साथ सिंगल बॉन्ड था, ये बॉन्ड फ्लिप करने से डबल बॉन्ड ओ आ गया। उसी तरह से हमारा ये सी एच टू था जिसको हम एच सी एच करके लिख सकते हैं। एक बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ है ही और दूसरा बॉन्ड ये फ्लिप कर गया, डबल बॉन्ड में आ गया। इस तरह से ओजोनाइट फॉर्मेशन के थ्रू हमारा यहाँ पर मैकेनिज्म होता है। हम एक और एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमारे पास टू मिथाइल ब्यूट टू इन है और इसका हमें ओजोनाइट बनाना है। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर जो स्ट्रक्चर है उसको हम मेंटेन रखेंगे और यहाँ के बॉन्ड को हम कार्बन के साथ नहीं दिखाना है, ऑक्सीजन के साथ दिखाना है और इस बॉन्ड को भी हमें ऑक्सीजन के साथ दिखाना है। मैं सी एस थ्री को कन्वीनियंस के लिए ऊपर ले लेता हूँ और इनके बीच में बॉन्ड दिखाना है। ये हमारा हो गया ओजोनाइट। अब यदि ये ब्रेकडाउन होगा तो ये बॉन्ड इधर फ्लिप करेगा, ये बॉन्ड इधर फ्लिप करेगा, क्योंकि इसको जेड एन के साथ जाना है और हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं, पेरोक्साइड बॉन्ड टूटता है, हम ये अच्छी तरह जानते हैं। यहाँ से बॉन्ड टूटेगा और ये बॉन्ड इसके साथ फ्लिप कर रहे हैं, यानी हमारा बन जाएगा सी एस थ्री, सी के साथ सी एस थ्री है और इसके साथ फ्लिप करने पर डबल बॉन्ड ओ आ जाएगा और दूसरा प्रोडक्ट हमारा C S three C H double bond इस ऑक्सीजन के साथ फ्लिप करने पर इसके साथ आ जाएगा, क्योंकि पेरोक्साइड बॉन्ड वाटर में ब्रेकडाउन होता है। यहाँ भी पेरोक्साइड बॉन्ड ब्रेकडाउन हो रहा था वाटर में। इस तरह से हमारा बनता है ओजोन का कॉम्प्लेक्स, यानी एल्डिहाइड या कीटोन बनता है। अब यहाँ पर देखेंगे यदि हमारे पास प्रोडक्ट गिवन हो, ozone, ozonide product, sorry ozone का प्रोडक्ट हमें गिवन हो, तो उसमें कौन सा एल्कीन वहाँ पर था ये हम पता लगा सकते हैं इजीली। तो कैसे देखिए, जैसे मान लीजिए हमें दिया हुआ है एक कोई भी एल्कीन था जिसने हमें दे दिया है ethanal and propane two one, ये हमें प्रोडक्ट दिया है ए ओजोनोलिसिस पर। ओजोनोलिसिस का आपका reactant O three Z N S two O होगा, इस पर हमें ये प्रोडक्ट मिला है। तो एल्कीन कौन सा था पता लगाओ, बहुत ईजी है। इसको हम समझने के लिए एक ज्योमेट्री टाइप ले लेते हैं इस तरह से। हमने क्या देखा था कि ओ हमारा बाद में ऐड हुआ था, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, दोनों ऑक्सीजन को हम यहाँ से हटा देंगे और इन दोनों डबल बॉन्डेड कार्बन को आपस में डबल बॉन्ड के थ्रू ऐड कर देंगे, अटैच कर देंगे। क्लियरली ये हमारा टू मिथाइल ब्यूट टू इन था जिसका आपका प्रोडक्ट ही ओजोनोलिसिस का ये बना है। अब हम ऐसे लगा सकते हैं। यहाँ पर हमने देखा कि यदि हमें प्रोडक्ट मालूम हो तो ऑक्सीजन को हटाकर दोनों डबल बॉन्डेड कार्बन, दोनों अलग-अलग जो प्रोडक्ट हैं उसको आपस में ऐड करके हम एल्कीन का पता लगा सकते हैं। तो ये हमारा ट्रिक है एल्कीन का पता लगाने के लिए, और ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं बार-बार एग्जाम में, तो इस क्वेश्चन को आप अच्छी तरह से ध्यान रखेंगे।
हम लोग करने जा रहे हैं ऑक्सीडेशन ऑफ एल्कीन। हमारा ये सिक्स्थ रिएक्शन होगा। तो ऑक्सीडेशन ऑफ एल्कीन से हम यहाँ पर देख रहे हैं, हमने पीछे किया था एडिशन ऑफ वाटर। अब एडिशन ऑफ वाटर पर ज़रा ध्यान देंगे। हमने यदि वाटर का एडिशन, एक्चुअली यहाँ पर एच टू ओ कई बार लिखा हुआ नहीं रहेगा इस रिएक्शन के अंदर, लिखा हुआ क्या रहेगा, डाइल्यूट के एम एन ओ फोर, उसमें हमने हीट किया इसको, तो डाइल्यूट में ज़्यादा अमाउंट में कौन रहेगा, वाटर ही होगा। और ये हमारा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो यदि हम के एम एन ओ फोर में इसको हीट करेंगे तो ये हमें कुछ न कुछ नेसेंट ऑक्सीजन देगा। अब यहाँ पर H two O plus O को हम एच टू ओ टू की तरह ट्रीट करेंगे। हमारे पास दो ओ एच ग्रुप है। अब दो ओ एच ग्रुप हमारा क्या करेगा, डबल बॉन्ड पर विसिनल एल्कोहल बनाएगा, विसिनल डायोल बनाएगा, यानी दोनों पर एक एक ओ एच ऐड हो जाएगा। जैसे ये हमारा प्रोपेन वन टू डायोल हो गया और ग्लाइकोल यहाँ पर बन रहा है, ये हमारा प्रोपाइलिन ग्लाइकोल है हम कह सकते हैं इसको, क्योंकि विसिनल डायल्कोहल को जनरली ग्लाइकोल करके नेम किया जा सकता है, नेम किया जाता है बल्कि। तो जैसे हमने इथीन ले लिया है, एच टू ओ के साथ क्लियरली नेसेंट ऑक्सीजन आएगा। यदि हम इसको डाइल्यूट के एम एन ओ फोर करके यहाँ पर कोल्ड लिखे रहे, सॉरी हीट नहीं करेंगे, कोल्ड करेंगे, कोल्ड हम डालेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, रिएक्शन हमें इस टाइप से दिया हुआ हो सकता है। तो रिएक्शन यदि इस टाइप से दिया है तो फिर से हम दो ओ एच ग्रुप मानेंगे, इसको एच टू ओ टू मान के चलेंगे। तो हमें यहाँ पर इथाइलिन ग्लाइकोल, जिसको सीधे सीधे ग्लाइकोल कहते हैं, ग्लाइकोल सीधे सीधे कहा जाए तो हम इथाइलिन ग्लाइकोल समझेंगे, इथाइलिन ग्लाइकोल यहाँ पर बनेगा। अब हमारा अगला रिएक्शन जो है वो है पॉलीमराइजेशन का। Alkenes में यह खासियत होती है, वैसे किसी भी पाई बॉन्ड वाले में वो आपस में ऐड हो सकते हैं, आपस में उसके बहुत सारे मॉलिक्यूल्स ऐड हो जाते हैं और एक लार्ज मॉलिक्यूल बनाता है। उस लार्ज मॉलिक्यूल को कहा जाता है पॉलीमर। पॉली मीन्स मेनी, मर मतलब मॉलिक्यूलर यूनिट। बहुत सारे मॉलिक्यूलर यूनिट आपस में जुड़ गए हैं और एक लार्ज मॉलिक्यूल बना लिया जिसका नाम है पॉलीमर। हम लोग इससे परिचित हैं, फैमिलियर हैं। जैसे हमारा पॉलीथीन है, पॉलीथीन बैग क्या है, इथीन का पॉलीमर है। बहुत सारे इथीन मॉलिक्यूल्स आपस में एक चेन में अटैच हो गया और पॉलीथीन बना लिया है। इसी तरह से पॉलीप्रोपीन, हमारा वहाँ पर प्रोपीन का वो पॉलीमर है, वो भी प्लास्टिक्स हैं। तो ये जितने भी Alkenes के पॉलीमर्स हैं सबके सब प्लास्टिक्स हैं।
और ये प्लास्टिक्स हम जानते हैं कि हमारे एनवायरनमेंट के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है, हमारे हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है। इसलिए अब कहा जा रहा है, गवर्नमेंट कह रही है से नो टू प्लास्टिक बैग्स। यहाँ पर किसी भी एल्कीन का हमें प्लास्टिक्स को यूज़ नहीं करना है, लेकिन अब रिएक्शंस इसका है तो हम यहाँ पर इसको पढ़ेंगे। तो पॉलीमराइजेशन हमारा हो सकता है। यदि हम अब हमें कितने मॉलिक्यूल एल्कीन के मिलेंगे इसका तो पता नहीं होता, तो उसको हम एन से दिखाते हैं। यदि हमारा एन मॉलिक्यूल ऑफ इथीन को हमने हाई प्रेशर, प्रेशर हम हाई रखेंगे, हाई टेम्परेचर एंड कोई ना कोई हमने कैटलिस्ट यूज़ करना है। यहाँ पर कैटलिस्ट कौन सा है सिलेबस में नहीं गिवन है। जनरली यहाँ पर पेरोक्साइड इनिशिएटर होता है, पेरोक्साइड कैटलिस्ट होता है। तो हमारा यहाँ पर ये इथीन बहुत सारे आपस में जुड़ जाएंगे, जिस एडिशन को हम यहाँ पर इस फॉर्म में दिखाते हैं। ये पॉलीमर दिखाने का फॉर्म है। तो ये हमारा बन गया पॉलीथीन और हो गया पॉलीमर। वैसे पॉलीथीन में ई को ड्रॉप कर दिया गया क्योंकि एल हम, वाई हमारा यहाँ पर क्या है, सेमी वोवेल की तरह काम करता है, और ये हमारा इथीन है। इथीन को यहाँ पर मोनोमर कहा जाएगा, जिसके एडिशन से हमारा पॉलीमर बना है, यानी जिससे हमारा पॉलीमर बना है उसको मोनोमर कहा जाएगा, और जो पॉलीमर बना है उसमें पॉलीवर्ड लगा के उसको हम दिखाते हैं। इसी तरह से हमारा प्रोपीन भी ऐसा काम कर सकता है, वही हाई टेम्परेचर प्रेशर कैटलिस्ट वगैरह रहेगा। अब यहाँ पर ध्यान रखेंगे जहाँ पर हमारा पाई बॉन्ड है, यानी जहाँ पर डबल बॉन्ड है, सिर्फ वहीं पर एडिशन दिखाना है। जिसके बॉन्ड पूरे हैं फोर बॉन्ड, उसको हमें ब्रांच में लगा देना है। क्लियरली हमारा यहाँ सी एच थ्री एक ब्रांच की तरह आ जाएगा और सी एच यहाँ पर सिंगल बॉन्ड बन जाएगा, और दोनों तरफ हम पॉलीमर के एडिशन का वो दिखाएंगे, एन करके हम यहाँ पर दिखाएंगे। ये हमारा हो गया पॉलीप्रोपीन और ये हमारा है प्रोपीन। प्रोपीन यहाँ पर मोनोमर हो गया और पॉलीप्रोपीन इसका पॉलीमर हो गया। तो इस तरह से हमारा रिएक्शन जो है वो कंप्लीट हो रहा है। तो हम लोगों ने इस तरह से Alkenes के रिएक्शंस कर लिए हैं। वो Alkenes का केमिकल प्रॉपर्टीज़ था और उसको हमने अच्छी तरह से सीख लिया है। आप लोगों को अच्छी तरह समझ भी आया होगा। तो अब हम यहाँ पर अपना टॉपिक चेंज कर रहे हैं, Alkynes को ले रहे हैं, जो कि हमारा अगला टॉपिक है। इसका इंट्रोडक्शन और स्ट्रक्चर, IUPAC nomenclature थोड़ा सा देखना है, उसके बाद उसका हमें प्रिपरेशन करना है। तो देखिए ज़रा, सबसे पहले हम Alkynes को यहाँ पर समझ रहे हैं। Alkynes हमारा क्या होगा? एल्काइन जहाँ पर कम से कम एक जगह पर कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड आ जाए उसको हम एल्काइन कहते हैं। कहीं भी कम से कम एक जगह पर ट्रिपल बॉन्ड आ जाए कार्बन कार्बन के बीच में, उसको हम एल्काइन कहेंगे। और जहाँ पर ये ट्रिपल बॉन्ड आएगा उस कार्बन की जो हाइब्रिडाइजेशन है वो sp होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर एक सिग्मा बॉन्ड और दो पाई बॉन्ड है।
हाइब्रिडाइजेशन हम नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड के बेसिस पर लेते हैं। तो एक कार्बन का एक सिग्मा बॉन्ड यहाँ पर है, एक सिग्मा बॉन्ड एच के साथ है यहाँ पर, तो दो सिग्मा बॉन्ड, इसलिए दो ही हाइब्रिडाइजेशन, यानी एक ही पी ऑर्बिटल यहाँ पर सिग्मा बॉन्डिंग में आएगा। जो हमारा पाई बॉन्ड है उसको हम हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल नहीं मानते हैं, इसलिए उसकी यहाँ पर काउंटिंग नहीं हुई है दो की, बाकी दो की। तो इसलिए जहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड बने वहाँ पर एक सिग्मा और दो पाई बॉन्ड होता है। अब Alkyne का जो जनरल फॉर्मूला है वो है C N H two N minus two, जब एक ही जगह पर दो कार्बन एटम के बीच में ट्रिपल बॉन्ड आए तब, और जितनी जगह पर ट्रिपल बॉन्ड आता जाएगा उतने ही फोर फोर हाइड्रोजन एटम कम होते जाएंगे, क्योंकि दो डबल बॉन्ड की तरह ये काम कर रहा है, दो बॉन्ड एक्स्ट्रा आ रहा है, तो क्लियरली दो बॉन्ड मतलब दो कार्बन के बीच में दो बॉन्ड आएगा, तो दोनों कार्बन दो दो हाइड्रोजन को लूज करेगा, तभी तो वहाँ पर बॉन्ड बनेगा। तो दो दो सॉरी चार चार हाइड्रोजन एटम और भी कम हो सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर ले लिया है इथाइन, ये हमारा हो गया इथाइन का यहाँ पर फॉर्मूला हमारे पास है सी टू एच टू। वैसे देखा जाए तो इसी का करस्पॉन्डिंग एल्केन हमारा इथेन है, उसका फॉर्मूला सी टू एच सिक्स होता। तो आप क्या देख रहे हैं यहाँ पर, यदि इसमें हम फोर एच और ऐड कर देंगे तो ये बनेगा, यानी इससे फोर एच कम है। क्लियरली जब एक जगह पर ट्रिपल बॉन्ड आया तो क्या हुआ, फोर हाइड्रोजन एटम की कमी आ गई। इसी तरह से जितनी जगह पर ये ट्रिपल बॉन्ड आएगा उतने ही फोर टाइम्स हाइड्रोजन की कमी होगी। इस बात को ध्यान में रखना है। तो मान लीजिए जैसे हमारे पास है, इसका नोमेनक्लेचर किस तरह से होगा, तो नोमेनक्लेचर यदि हम करना चाहते हैं तो ये हमारा प्रोप वन आइन हो गया। इसी तरह से इसमें हम कार्बन चेन को बढ़ाएं, जैसे हमारा ये ट्रिपल बॉन्ड को हम कम नंबर देने की कोशिश करेंगे तो वन टू थ्री फोर करके काउंट करेंगे चेन को, और ये हमारा बन जाएगा थ्री मिथाइल ब्यूटाइन या ब्यूट वन आइन। और इसी तरह से यदि एक से ज़्यादा ट्रिपल बॉन्डेड कार्बन आए तो हम सबके सब ट्रिपल बॉन्डेड कार्बन को कोशिश करेंगे अपने लॉन्गेस्ट चेन में लेने की, जैसे कि हमने डबल बॉन्ड के साथ किया था, एल्कीन के साथ किया था। यहाँ पर हमारे पास वन टू थ्री फोर फाइव आ गया। काउंटिंग हमने यहीं से की क्योंकि यहाँ का ट्रिपल बॉन्डेड कार्बन सेकंड पर आ रहा है इधर से काउंट करने पर, और इधर से फर्स्ट पे आ रहा है। तो इसको प्रेफर करने के लिए यदि फर्स्ट पे आ रहा है तो उधर से हम काउंट करेंगे। तो हमारे पास यहाँ पर आ गया, कोई भी ब्रांच नहीं है इसमें, क्लियरली पेंट हो गया, फाइव कार्बन है। और जैसे ही डबल बॉन्ड हमारा दो या उससे ज़्यादा आता था आगे ए लग जाता था, तो यहाँ भी ए लग जाएगा। एक तो हमारा ट्रिपल बॉन्ड फर्स्ट पर है, अगला हमारा थ्री पर स्टार्ट हो रहा है, वन थ्री डाई आइन हो गया हमारा। इसी तरह से यदि हम इसमें सी एल लगा दिया और इस पर सी एच थ्री लगा दिया हमने, आगे हमने C H two C H यहाँ पर एन ओ टू ले लिया, C triple bond C H, तो हम सी एल और एन ओ टू हमारा प्रेफरेबल ग्रुप नहीं है, उससे ज़्यादा प्रेफरेबल हमारा ट्रिपल बॉन्ड होता है। तो इसको प्रेफर करने के लिए हम काउंटिंग यहाँ से करेंगे चेन को, one two three four five six हो जाएगा। तो क्लियरली फाइव पर हमारे पास दो ब्रांच हैं, सी एल यानी क्लोरो एंड मिथाइल, और थर्ड पर नाइट्रो है। अल्फ़ाबेटिकली पहले क्लोरो को लिखा जाएगा, इसका नेम हो जाएगा फाइव क्लोरो, उसके बाद मिथाइल, एम फॉर मिथाइल और N for nitro, M for methyl लिखा जाएगा, फाइव मिथाइल, देन नाइट्रो इसके बाद का अल्फ़ाबेट है, थ्री नाइट्रो हमारे पास आ गया यहाँ पर सिक्स है, हेक्स वन नाइन, फर्स्ट पर आपका ट्रिपल बॉन्ड शुरू हो रहा है। इस तरह से हम इसमें नोमेनक्लेचर करेंगे। यदि डबल बॉन्डेड भी कार्बन आ जाए इसमें तो वहाँ पर थोड़ा ध्यान रखना है। और प्रॉब्लम तब आती है जब एक तरफ से डबल बॉन्ड कम नंबर पर आ रहा है और दूसरे तरफ से कम नंबर पर ट्रिपल बॉन्ड आ रहा है, और एक्चुअली वो कम नंबर दोनों तरफ से सेम नंबर हो। जैसे देखिए यहाँ पर C H two double bond C H, C H two C H, यहाँ सी एच थ्री, यहाँ हमारा है C triple bond C H. अब यहाँ पर हम किसको प्रेफर करेंगे, यहाँ पर वन पर ट्रिपल बॉन्ड है, यहाँ पर वन पर डबल बॉन्ड है, तो क्लियरली हमें प्रेफर करना है। वैसे दोनों हमारा इक्वली प्रेफरेबल है, लेकिन अल्फ़ाबेटिकली देखा जाए तो डबल बॉन्ड पहले आता है अल्फ़ाबेट में, तो डबल बॉन्ड को प्रेफर किया जाता है। लेकिन यहाँ पर ब्रांच भी है, ब्रांच को भी कंसिडर करना है। तो हम देख रहे हैं वन टू थ्री फोर पर ब्रांच आ रहे हैं, इधर से इधर से वन टू थ्री पर आ रहे हैं, तो हम काउंटिंग यहाँ से कर देंगे अब, यानी हमने ट्रिपल बॉन्ड को प्रेफर कर दिया। हमारा हो जाएगा ये थ्री मिथाइल, क्लियरली हमारे पास है सिक्स कार्बन हेक्स लिखा जाएगा, पहले डबल बॉन्ड को अल्फ़ाबेटिकली लिखा जाता है फाइव इन वन नाइन। लेकिन यहाँ पर कंडीशन यदि ऐसा होता यहाँ पर क्या है, अपोजिट साइड से वन पर हमारा डबल बॉन्ड आ रहा है, यहाँ पर वन पर ट्रिपल बॉन्ड आ रहा है, तो डबल बॉन्ड को हम प्रेफर कर देंगे। वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, क्योंकि डबल बॉन्ड में इन आता है जो कि अल्फ़ाबेटिकली पहले है, तो हमारा इसका नोमेनक्लेचर हो जाएगा हेक्स वन इन फाइव आइन। तो इस तरह से हमें नोमेनक्लेचर करना है Alkyne का। अब इसका हम आइसोमर्स देख रहे हैं। आइसोमर्स आपका यहाँ पर स्ट्रक्चरल आइसोमर्स होगा और स्ट्रक्चरल आइसोमर्स के अंदर हमारा प्रो Alkyne जो है वो दिखाएगा चेन और branch isomer and positional isomers. First हमारा चेन एंड और ब्रांच आइसोमर और सेकंड दिखाएगा पोजिशनल आइसोमर्स। अब चेन और ब्रांच आइसोमर्स कैसे दिखाता है, जरा इसको देखें। यदि हमारे पास सी सिक्स एच, हमें क्या करना है, टू एन माइनस टू करना है, सिक्स टू जा twelve, twelve, C N H two N minus two करना है। तो इस बात को ध्यान में रखना है, C N H two N मतलब ट्वेल्व और माइनस टू यानी टेन, तो सी सिक्स एच टेन हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर सी सिक्स एच टेन से हमारा क्या क्या बन रहा है, एक तो हमारा हेक्साइन बनेगा, तीन चार पाँच छः, one two three four five six, और यहाँ पर सिक्स कार्बन एटम के साथ टेन हमारे पास हाइड्रोजन होगा, one two three three two five five and five ten. तो एक तो हमारा हेक्साइन बन गया, दूसरा क्या बन जाएगा, इसी में हम एक सी एच टू को इसका ब्रांच बना देते हैं, तो ये हमारा सी एच हो जाएगा और यहाँ पर आ गया सी एच थ्री ब्रांच में, और ये हमारा क्या बन गया, three methyl pent one yne, और ये हमारा था हेक्स वन आइन। क्लियरली इसमें क्या देख रहे हैं हम, लॉन्गेस्ट कार्बन चेन दोनों ही वन आइन है, लेकिन लॉन्गेस्ट कार्बन चेन में कार्बन एटम का नंबर चेंज हो चुका है, इसको कहेंगे हम चेन और ब्रांच आइसोमर। अब इसी में यदि हम इस ब्रांच को उठाकर यहाँ डाल दें तो ये हमारा हो जाएगा पोजिशनल।
C H three C H, यहाँ पर हमने सी एच थ्री कर दिया, C H two C triple bond C H. तो वो हमारा था थ्री मिथाइल पेंट वन आइन और ये हमारा है फोर मिथाइल पेंट वन आइन। इसको हम फर्स्ट मान लेते हैं, इसको हम बी मान लेते हैं, इस, इस, एंड इसको हम सी मान लेते हैं। तो यहाँ पर क्या देख रहे हैं हम, बी एंड सी जो है पोजिशनल आइसोमर्स है। अब यहीं पर यदि हम ट्रिपल बॉन्ड के पोजीशन को चेंज करें, जैसे हमने फर्स्ट वाले में हेक्साइन लिया हुआ है, हेक्स वन आइन लिया है, इसी ट्रिपल बॉन्ड को उठा के यहाँ डाल दें तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ रहा है, ये हमारा हेक्स थ्री आइन हो गया और ये हमारा है हेक्स वन आइन, ये भी हमारा पोजिशनल हो गया एक दूसरे का, ये हमारा पोजिशनल आइसोमर्स है। इसके बाद फटाफट हम देख लेते हैं प्रिपरेशन। वाह, तो हम लोग यहाँ पर करने जा रहे हैं प्रिपरेशन ऑफ Alkynes. हमें ओनली टू मेथड्स करने हैं इसके एज पर सिलेबस। तो फर्स्ट मेथड आपका इथाइन के प्रिपरेशन का दिया हुआ है जो कि कमर्शियल प्रिपरेशन है, वो किया जाता है from calcium carbide, from calcium carbide, और इसमें प्रिपरेशन ऑफ इथाइन है ओनली, और ये कमर्शियल प्रिपरेशन है। लेकिन इसके लिए हम करेंगे क्या, कैल्शियम कार्बाइड सी ए सी टू को हम हाइड्रोलाइज करेंगे। हाइड्रोलाइज करने पर यह हमें सी ए ओ देता है और यहाँ पर इथाइन देता है। लेकिन हम यहाँ पर कैल्शियम कार्बाइड को ऑब्टेन कैसे करेंगे? कैल्शियम कार्बाइड को ऑब्टेन करने के लिए क्विक लाइम का सबसे पहले डिकम्पोजिशन करवाया जाता है C A O plus C O two में। अब इससे हमारा कैल्शियम कार्बाइड आगे प्रिपेयर किया जाएगा। अब हम इस सी ए ओ का यदि रिएक्शन यहाँ पर हम करवा देते हैं सी के साथ, और सी हम कितने मोल लेंगे, थ्री मोल ऑफ कार्बन एटम, तो हमें यहाँ पर मिल जाएगा C A C two plus C O. इसमें ये ब्रेकडाउन हो जाता है। अब ये सी ए सी टू जैसे हमने ऊपर यूज़ किया है इसमें हम यूज कर सकते हैं। इस तरह से हमारा इथाइन का प्रिपरेशन होगा। लेकिन यदि हमें हायर एल्काइन बनाने हो तो क्या करेंगे, हायर एल्काइन के लिए हम लेते हैं विसिनल डाइहेलाइड।
तो विसिनल डाइहेलाइड से हम प्रिपेयर करने जा रहे हैं। विसिनल डाइहेलाइड में जैसे हमारा प्रोपेन में फर्स्ट एंड सेकेंड पोजीशन पर हमने क्लोरीन को ऐड कर दिया है। यदि हम यहाँ पर एल्कोहलिक क्यूएच करें, एक हमारा एच सी एल निकलेगा और एल्कीन बनेगा, लेकिन उसी को यदि हम एक्सेस में ले लें तो दो एच सी एल यहाँ से निकल सकता है। तो हम यहाँ पर एल्कोहलिक के ओ एच एक्सेस में लेकर हीट करेंगे और ये हमें मिलेगा यहाँ पर C H three C triple bond C H plus two H C L by product हो जाएगा। हम यहाँ पर सोडामाइट के थ्रू भी कर सकते हैं, C H C H C L C H two C L. तो हमने एल्कोहलिक के ओ एच के साथ हम ले सकते हैं sodamide N A N S two, ये भी हमारा डीप हेलोजिनेस डीहाइड्रो हेलोजिनेशन करवाता है और यहाँ पर हमें प्रोपाइन मिल जाएगा। कोई भी हायर एल्काइन बनाया जा सकता है डीहाइड्रो हेलोजिनेशन से, यानी विसिनल डाइहेलाइड से। इस बात को हमें ध्यान में रखना है। ये हमारे प्रिपरेशन Alkynes का। तो आप लोगों को मेरी मेहनत देख रही होगी, दिख रही होगी, तो प्लीज़ उससे सीखें और इसको सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें, जो कि मुझे विश्वास है आप लोग करेंगे और मेरे साथ केमिस्ट्री सीखने की कोशिश करेंगे, सीखेंगे ज़रूर। धन्यवाद।
हेलो स्टूडेंट्स, आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आ रहा होगा, आपको समझ भी आ रहा होगा, ये मुझे पूरा विश्वास है। और समझ आया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके और मुझे प्रोत्साहन मिले, मैं आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा काम कर सकूं, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों के लिए वीडियोज़ बना सकूं। मैं बहुत कुछ लेकर आने वाला हूं इसमें, इसको सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। धन्यवाद देखने के लिए।